अंक पुईलाओनो नौरक्नो खुलूंग मास कांगिया फारो खुलूंखा जोतन ननननो मंच में हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री जी योगी आदेतियनाज जी हमारे तुरुपुरा के मुख्य मंत्री जी डॉक्टर मानिक शाहा जी हमारे चित्त महराज यहां में जो हमारे राज़्य सरकार से कैबिनेट में जो मंत्री है सबका नाम नहीं लूँगा लेकिन सब हमारे ही है हमारे होदा ओक्रा है हमारे सामने में जो MLA's है, Dignitories है सबका नाम नहीं ले रहा हूँ, बहुत लंबा हो जाएगा लेकिन सब को मेरा साधर प्रणाम, सब को मेरे तरफ से प्रणाम मैं जादा समय नहीं लूँगा लेकिन क्योंकि हमारे जो लोग यहां में उपस्ते थे आपको हमारे मुखी मंत्री जी का बात भी सुनना है मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा लेकिन मैं तृपुरा के बारे क्योंकि ये नैशनली टेलकास भी हो रहा है मैं तृपुरा के बारे कुछ कहना चाहता हूँ तृपुरा एक ऐसा राज्य है जो स्वाधीन तृपुरा के नाम से जाना जाता था मुगल आये अंग्रेज आये लेकिन तृपुरा स्वाधी नहीं रहा ना मुगल ने हमें शिकस्त किया ना अंग्रेज हमें उनके वसल बना सके ऐसा क्यूं हुआ इसके पीछे भी एक गहरा सोच है राजनीती सिर्फ दिखावे से नहीं होता है एक अंदर में भी एक मजबूती रहना चाहिए मुझसे पहले जो प्रवक्ता थे उन्होंने काफी कुछ कहा है आज तृपुरा का एक अलग कल्चर है आज से पांच सो साल पहले मेरे ही पर दादाओने शूजा के लिए मस्जिद बनाया हमारे यहां में शंभूच आक्मा है मेरे ग्रैन फादर ने बुद्ध मंदर बनाया और तृपुरा सुंदरी का रक्षा भी हमने मरते दम तक हम सब ने किया यह तृपुरा का एक कल्चर है आज के दिन हमें ऐसा कुछ नहीं कहना चाहिए क्योंकि पडोस में बंगलादेश है आज अगर हम कुछ तालियों के लिए अगर हमने कुछ कह दिया तो हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि हमारे जनजाती भाई हमारे हिंदू भाई बहन जो बंगलादेश में है आज यहां से कोई भी बयान अगर जाएगा तो उनको मुद्दा मिलता है हमारे माईनौरिटीज जो बंगलादेश में उनकी उपर रत्याचार करने के लिए तो जो भी कहना है जो भी करना है बोल के नहीं करना है दिल के अंदर मजबूती रखना है मैंने देखा है कि आज जो चित्तो महराज ने यहां में मंदिर का निर्मान किया है मैं चित्तो महराज को नमन करता हूँ I respect you चित्तो महराजी मुखी मंतिर जी भी है यहां में हमारे तुरुपुरा के उनका भी सोच हमारे सोच से मिलता है और आपने मुझे एक दर्ख्वास भी की थी कि यहां में तुरुपुरा में एक अच्छा जमीन दिया जाए कि आप यहां में एक अच्छा सा English Medium School खोले मैं चाहता हूँ क्योंकि हमारे मुखी मंतिर जी भी यहां में है और निका दिल बहुत बड़ा है हम लोग काउंसिल से राज्य सरकार से आपको English Medium School खोलने के लिए जगा देंगे और मैं अपने व्यक्तिकत तरफ से भी आपको साहता करूंगा कि एक अच्छा सा English Medium School आए जहां में हमारे जनजाती जो बच्चे हैं उनको भी एक अच्छा सा अफसर मिले कि वो जिन्दगी में आगे बड़े ये मेरा दर्ख्वास्थ है और हम करेंगे आज के दिन मैंने देखा है कि हमारे ट्राइबल एरियाज में स्कूल की कमी है जो लोग इतना बयान देते हैं वो लोग स्कूल नहीं खोलते वो लोग हस्पताल नहीं खोलते और अगर हम अपने नेक्स जेनरेशन को अपने बच्चे को अपने माबाप को अच्छा सा चिकित्चा नहीं देपाएंगे जल जाती है अरियाज में स्कूल नहीं देपाएंगे जहां से बच्चे का शिक्षा अच्छा हो तो उनको कल नौकरी मिले अगर हम ये सब नहीं देपाएंगे तो हिंदू बोलकर हिंदू का दिखावा क्या करना अगर करना है तो कीजिए आज तक मैंने सुना है मैंने देखा नहीं है चित्तो महराज जी अगर स्कूल खोल रहे है तो ये मेरा धर्म बनता है मैरा कर्तव ये बनता है मैरा दायत तो बनता कि मैं उनको help करू बयान से नहीं होगा करना होगा यहां में मैंने दो तीन चीज और देखा है तुरुपुरा का एक जो कल्चर है हम हमारा जो धर्म है आप मात्रुपुरा सुन्दुरी को देख लीजे हमारा खार्ची होता है केर होता है बुईसू होता है संग्रोमा होता है हम लोग सब एक संग मिल जूल कर बैट कर खाते हैं मैंने ये दूसरे जगे में नहीं देखा है लेकिन आज भी मैं देखता हूँ जब हमारे घर में राजबाडी में जब पूजा होता है तो फकीर बाबा आकर नमाज भी बढ़के जाता है सुरक्षा करता है मंदिर और मूर्तियों का ये हमारा कल्चर है आज हमारे 14 देखता जो हमारा 14 देखता है वहां में हमारे पुजारियों को आज भी ठीक से हम पैसा नहीं दे पाते हैं स्टेट गवर्मेंट इनको चलाता है लेकिन हमको भी सोचना चाहिए कि हम अपने लोगों के लिए क्या कर रहे है हम दूसरे के बारे बात कर रहे लेकिन अपने लोगों के बारे क्या कर रहे है शक्ति अंदर से आता है औजार से नहीं आता है शक्ति और यही बात मैंने हमारे उग्रबंदी को कहा औजार से शक्ति आप दिखा सकते हैं लेकिन अस्री शक्ति अंदर से आता है और वो शक्ति होता है, आप विचार करें, आप सोचें कि अगर देश को आगे बढ़ाना है, राज्य को आगे बढ़ाना है, तो हिंसा से कुछ नहीं होगा। देश को अगर आगे बढ़ाना है, शिक्षा से कुछ मिलेगा, चिकित्सा से मिलेगा, विवस्ता को बदलना पड़ेगा, और अगर विवस्ता को बदलना है, तो सबसे पहले हमको अपने अंदर जाक के देखना पड़ेगा कि हम में क्या कमिया हैं। आज हमारे अंदर लालच है, आज हम कमजोर क्यूं होए हैं। लालच के लिए, इगो के लिए, जलन है। और अगर हम अपने गरीब भाई, बेहन जो गाउं में रहते हैं, उनके बारे सोच नहीं सकते हैं, तो ये पग, ये पोस्ट, ये सिंखासन, पूरा जिन्दगी नहीं रहता है, ये मैं जानता हूं, मैंने देखा है, तो हमारा दायत कर्तव ये बनता है, कि हम अपने लोगो के बारे चिंता करे, उनके लिए हम उनका भवश्य अच्छा बनाए, यहां में हमारे मंतरी हैं, सब लोग बेटे हैं, मैं जानता हूं कि मुख्य मंतरी के साथ आप लोग काम कर रहे हैं, लेकिन काम को हमको आगे और बढ़ाना है, और मैं आशा करता हूं कि आप हमारे बूत करेंगे, मैं करूंगा, आपको भी करना होगा, क्योंकि हमें अगर राज्य को आगे बढ़ाना है, तो हमको सब का साथ सब का विकास करना पड़ेगा, और सब का साथ सब का विकास अगरतला से भी बहार होना चाहिए, और मेंने देखा है कि हमारे उत्तर प्युत्र ब्रदेश के मुख्यमंति जी आए है मैंने उनसे कहा कि मुझे समय दीजिए मेरे माता जी जो राजमाता है वो आपसे मिलना चागते हैं त्रिपुरा में भी अपना बनारस में त्रिपुरा घाट है ये त्रिपुरा का महराजा था जिसने बनारसakt हंडु युनिवर्सटी में योगदान दिया हम लकिमबुर्थ खेरी से आते हैं मेरी मां वहां में भी मंदर है वो भी हम चाहते हैं कि आप देखभाल कीजिए क्योंकि मंदर का अगर कोई देखभाल नहीं करेगा तो मूर्तिक रखकर मंदर का चलाना क्या मतलब बनता है मैं चाहता हूँ कि आप उनका जिम्मवारी ले आज बंगलादेश में भी हमारे बहुत मंदर हैं आज उनका देखभाल कोई नहीं कर रहा है मुझे चिंता वहां का भी है हमारे जो अलपसंक्यक है वहां में उनके बारे भी हमें चिंता है और हमें आने वाले दिन में सोच कर समझ कर कुछ कदम लेना चाहिए जिसमें हमारे अलपसंक्यक हिंदू बंगाली हो, ट्राइबल हो, चाक्मा हो बुदिस हो, क्रिस्टिन हो उनका भी सुरक्षा मिलना चाहिए बंगलादेश में पहले अईडिया अउफ इंडिया इस च्रीएट विच्ब का साथ सब का विश्वास अईडिया अउफ इंडिया is that of a culture of a civilization a civilization cannot be equated with your diet यहां में हम हमारे पुजारी लोग पाठा मंग्सों घाते हैं मच्छी घाते हैं कहीं और में कुछ और होता है हर हिंदु धर्में भी बहुत अलग-अलग cultures हैं हम लोग माकाली का पूजा करते हैं मैं जब साथ इंडिया में जाता हूँ वहां में कुछ और है हिंदु धर्म को आप एक नजरिय से नहीं देख सकते हैं अलग-अलग नजरिय से देखना पड़ता है इसके लिए तो इतने देवता है जब मैं नेपाल जाता हूँ वहां में अलग रकम का एक आयूजन होता है तो हमें अपना धर्म को समझना चाहिए उसके बाद हमें समझाना चाहिए हमेशा क्या होता है मैंने देखा है विनाशकाल, विप्रीग, बुद्धी हम खुद तो नहीं समझ पाए लेकिन दूसरे को समझने के लिए हम रास्ता दिखाते है मैं अनुरोथ करता हूँ हमारे चित्त महराज को कि मंदिर में आप सब का स्वागत कीजिए जब मंदिर में हम आएंगे जब हम मंदिर को देखेंगे जब भोग सब को मिलेगा तभी ईश्वर का आशिरवाद हमारे उपर आएगा ये परंपरा है त्रिपुरा का यहां में जाती जन जाती हम सब को हम सब ईश्वर का प्रात्ना भी करते हैं और हम सब को शांती का मतलब भी समझना चाहिए आखिर में मैं सब का धन्यवाद करना चाहता हूँ आप लोग जिनोंने और्गनाइजिंग कमिटी से आपने मुझे यहां में निमंतरन दिया आपने इतना आदर दिया मैं सब को धन्यवाद कहना चाहता हूँ I love you आपने इतना प्यार मुझे जो दिया है मैं इस मंच में बैठा हूँ यह आपका प्यार है यह सत्ता का पावर नहीं है यह आपका प्यार है आप लोगों को बहुत लोग भूल जाते है बुबागरा आपको नहीं भूलेगा हमेशा आपको आधर करेगा आप लोगों के लिए ही ये आप लोगों के लिए ही हम लोग यहां में है हम अपना जड़ को पहचानते हैं we know our roots we know our culture and we will preserve and protect our culture but we will not destroy other people's lives ये मेरे माँ बाप में मुझे समझाया मेरे माँ ने समझाया मेरे पिताजी ने समझाया कि धर्म को सुरक्षा करो लेकिन किसी के उपर आक्रमन मत करो आपका ताकत आपका शक्ती अंदर से मिलेगा औजार से नहीं मिलेगा यही मैं कहकर सबको बलाई बलाई नहांबाई खुलूंका I love you and God bless everyone बलाई नहांबाई Thank you